नमस्कार, मैं लूणाराम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। जालोर के सुराना का बहुचर्चित मामले से तो आप पहले से ही जानते होंगे। यह मामला है छात्र इंद्र मेघवाल की मौत का, जो परदेश ही नहीं पूरे देश के लिए बहुचर्चित बन गया था। जी हां, पूरे देश के लिए, और देश भर से कई जगह से बड़े-बड़े नेता भी सुराना आए थे। मामले में जो परिजन है छात्र इंद्र मेघवाल के, उन्होंने आरोप लगाया था एफआईआर में कि जिस निजी स्कूल में छात्र इंद्र मेघवाल पढ़ता था, उस निजी स्कूल में मटकी से पानी पीने पर थप्पड़ मारी शिक्षक ने और छात्र इंद्र मेघवाल की मौत हो गई। जी हां, मटकी से पानी पीने पर थप्पड़ मारने का उस एफआईआर में आरोप लगाया था। वहीं उस मामले में पुलिस ने शिक्षक शैल सिंह को उस घटना के दौरान गिरफ्तार किया था, वो भी हत्या की धाराओं में 302 में ही गिरफ्तार किया था। लेकिन मामला बड़ा था, पूरे प्रदेश के लिए पूरा मामला है वो बड़ा बन गया था। पूरे देश भर की बात करें तो एक बवाल जैसा मामला था और ऐसे में प्रदेश सरकार की ओर से SIT गठित की गई थी और SIT इस पूरे मामले की जो है वो जांच कर रही है। SIT अभी भी पूरे मामले को लेकर जांच कर रही है। एएसपी देवाराम इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं और SIT की ओर से कोर्ट में एक चार्जशीट भी पेश की गई है। वो चार्जशीट है एक पेज की। जी हाँ, एक पेज की जो चार्जशीट है वो कोर्ट में पेश की गई है। चार्जशीट 302 हत्या की धाराओं में पेश की गई है और उसके साथ ही जब पहले आरोपी को जिसमें यह घटना हुई उस समय आरोपी शैल सिंह को गिरफ्तार किया गया था, वो भी 302 की धाराओं में गिरफ्तार किया गया था। लेकिन बड़ी बात सामने ये आ रही है कि उस चार्जशीट में मटकी का कोई जिक्र नहीं है। जी हां, मटकी का कोई जिक्र नहीं है, ऐसी बात सामने आ रही है चार्जशीट में। लेकिन आपको बता दें, जब यह मामला सामने आया था और जब बड़ा बवाल हुआ था उसके बाद में दो पक्ष थे। एक पक्ष परिजन का सीधे तौर पर कहना था कि मटकी से पानी पीने पर थप्पड़ मारी, जिसके बाद छात्र की उपचार के दौरान मौत हो गई। जबकि स्कूल के जो अन्य छात्र थे उनका कहना, ग्रामीणों का कहना कि स्कूल में मटकी है ही नहीं। दो अलग-अलग उस समय पक्ष थे, दो अलग-अलग बातें सामने आई थी और उसके बाद में क्योंकि बड़ा मामला था और बड़ा बवाल भी हुआ था इस मामले को लेकर, धरना प्रदर्शन हुए थे। जालोर में तो नेट तक बंद करना पड़ा था। आपको ध्यान में होगा कि जालोर में इंटरनेट सेवा तक बंद कर दी गई थी। इस मामले को देखते हुए प्रदेश सरकार ने उस दौरान गंभीरता भी दिखाई थी और उस पूरे मामले की जांच के लिए, क्योंकि पहले इस पूरे मामले की जांच जालोर पुलिस कर रही थी और उसके बाद इस पूरे मामले की जांच के लिए SIT का गठन किया गया था। जो SIT जिसमें एएसपी देवाराम जो है इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं, SIT बनाई गई है। उस SIT टीम इस पूरे मामले की अभी भी जांच कर रही है, लेकिन जो चार्जशीट पेश की गई है, पुलिस सूत्रों ने यह बताया है कि जो चार्जशीट पेश की गई है उसके बाद में अभी भी जो SIT की जांच है वो जारी है और इस पूरे मामले में फाइनल जो चार्जशीट है वो एक बार फिर जो SIT है वो कोर्ट में जब पूरी जांच हो जाएगी उसके बाद में पेश करेगी। लेकिन जो अभी जो SIT की ओर से जो चार्जशीट पेश की गई है कोर्ट में, उसमें यह बताया गया है कि उस पूरी चार्जशीट की जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसमें हम आपको बताते हैं कि एक पेज की चार्जशीट है और उसके साथ ही उसमें 78 इटूतर गवाह है और बताया यह जा रहा है कि जो छात्र इंद्र मेघवाल को थप्पड़ मारने का जो कारण, जो परिजन आरोप लगाए थे कि जो मटकी से पानी पीने पर थप्पड़ मारी थी, उसमें मटकी का कोई जिक्र नहीं है, ऐसा बताया जा रहा है चार्जशीट में। दूसरा, उस दौरान स्कूल के जो अलग-अलग छात्र थे, स्कूल के जो अन्य शिक्षक थे और उसके साथ ही ग्रामीण है, उन्होंने भी सामने आकर उस समय जब घटना हुई थी उस समय सामने आकर मीडिया में साफ तौर पर कहा था कि मटकी स्कूल में है ही नहीं। तो ऐसे में चार्जशीट अब पेश हुई है, 302 की धाराओं में पेश हुई है और 302 क्योंकि आपको ध्यान में होगा कि जब आरोपी को गिरफ्तार किया गया था उस दौरान 302 की धाराओं में किया गया था। हमें पुलिस के सूत्रों ने यह भी जानकारी दी कि SIT अभी भी पूरे मामले की जो जांच है वो कर रही है और जब इसकी फाइनल जांच पूरी हो जाएगी, क्योंकि जब इन्होंने चार्जशीट पेश की थी उन्होंने कोर्ट से समय भी मांगा था फाइनल जांच के लिए, पूरी जांच के लिए, और अब जो SIT पूरे मामले की जांच कर ही रही है तो जब पूरी जांच हो जाएगी उसके बाद में जब चार्जशीट पेश होगी तब बहुत कुछ चीज़ें और भी सामने आएगी। लेकिन फिलहाल जो चार्जशीट पेश की गई है उसकी जो जानकारी है वो हमने आप तक पहुंचाई।